स्वागत है आपका Delhi Bytes के NCERT exemplar series में। जैसा कि अब तक आप जान चुके हैं, इस सीरीज में हम NCERT exemplar के MCQs और very short answer type questions को सॉल्व कर रहे हैं और साथ ही आंसर के पीछे के रीजंस को भी जानने का प्रयास कर रहे हैं। ये video lecture 12th biology chapter 6 molecular basis of inheritance, विरासत का आणविक आधार, इसके बारे में है। और जितने चैप्टर्स हैं उन सारे चैप्टर के वीडियो लेक्चर को अवेल करने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, जहाँ पे NCERT exemplar 12th biology नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। Go there and check it out for more question wise and chapter wise analysis of NCERT exemplar. Now moving to the question section. आज का हमारा पहला सवाल है कि डीएनए स्ट्रैंड जो होता है उसमें जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो एक दूसरे से जुड़े रहते हैं कैसे? तो ये देखो, डीएनए स्ट्रैंड में जो एक साइड पे न्यूक्लियोटाइड है वो भी जुड़े हुए रहते हैं ना एक दूसरे से, ठीक है। तो वो कैसे, कौन से बॉन्ड से जुड़े हुए रहते हैं? तो अगर हम ऑप्शन सी की बात करें तो हमें दे रखा है पेप्टाइड बॉन्ड। तो ये पहले से पता है, इतनी बार डिस्कस कर चुके हैं हम, that is for proteins. Proteins में पेप्टाइड बॉन्ड बनता है, ठीक है जी, ये तो आउट ऑफ ऑप्शन हो गया। फिर देखो हाइड्रोजन बॉन्ड, बहुत लोगों को ये लग सकता है यहाँ पे कि डीएनए में कहीं ना कहीं तो हाइड्रोजन बॉन्ड यूज होता है। बिल्कुल सही बात है, डीएनए में हाइड्रोजन बॉन्ड यूज होता है, वहां पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, लेकिन दो ऑपोजिट साइड पे जो न्यूक्लियोटाइड्स रहते हैं, कॉम्प्लीमेंटैरिटी बेस्ड पेयर्स जहाँ पे बनते हैं, वहां पे हाइड्रोजन बॉन्ड यूज होते हैं, ठीक है। एक साइड पे, इधर एक साइड में जो भी न्यूक्लियोटाइड है उसमें हाइड्रोजन बॉन्ड यूज नहीं होता है। इधर जो दो साइड पे बने हुए रहते हैं ना, इन दोनों में मान लो यहाँ पे भी एक न्यूक्लियोटाइड है, तो इन दोनों का जुड़ाव जब होगा तो इन दोनों के जुड़ाव में हाइड्रोजन बॉन्ड का काम आता है, ठीक है। तो ये भी आउट ऑफ ऑप्शन हो गया। फिर हमारे पास रहता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो देखो फॉस्फोडाइस्टर पढ़ के कुछ लग रहा है कि यहाँ पे कहीं पे फॉस्फेट और ईस्टर बॉन्ड फॉर्म हो रहा होगा। तो डीएनए मॉलिक्यूल में ये देखो दो ईस्टर बॉन्ड, ये रहे ईस्टर बॉन्ड, ठीक है जी। तो डाई ईस्टर और ये फॉस्फेट ग्रुप को यूज करके बन रहा है। वहां के ऑक्सीजन को यूज किया हुआ है ना इन्होंने, कार्बन ने, कार्बन यहाँ का भी थर्ड पोजीशन का और यहाँ फिफ्थ पोजीशन के कार्बन ने यूज किया है, तो ये बन गया हमारा फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के थ्रू जुड़ा रहता है। So the correct answer is phosphodiester bond. Now nucleoside और न्यूक्लियोटाइड में क्या डिफरेंस है, दोनों में से किस में किस चीज की कमी होती है? तो न्यूक्लियोसाइड में ये देखो नाइट्रोजनस बेस होता है, पेंटोज शुगर होता है, और न्यूक्लियोटाइड में नाइट्रोजनस बेस, पेंटोज शुगर और साथ में फॉस्फेट ग्रुप भी लगा हुआ रहता है। ये देखो, ये कंप्लीट इस वाली इमेज में हम देखें तो ये एक कंप्लीट न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है जी।
और इसी को अगर हम हटा दें, फॉस्फेट ग्रुप को हटा दें, यहाँ पे सिर्फ इतना दूर देखें, पेंटोज शुगर, ये है पेंटोज शुगर, ये नाइट्रोजनस बेस, ये बन गया हमारा न्यूक्लियोसाइड। तो किस चीज की कमी होती है? That is phosphate group. Nucleoside में फॉस्फेट ग्रुप की कमी होती है और न्यूक्लियोटाइड में वही फॉस्फेट ग्रुप लगा रहता है, इसलिए उसको हम न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। Now moving to the next question, deoxyribose और राइबोज दोनों शुगर है, लेकिन कौन सी क्लास ऑफ शुगर से ये बिलोंग करता है? तो ये देखो, इन दोनों में 5 बने रहते हैं कार्बन, 5 कार्बन होते हैं जिसमें से 4 के साथ रिंग फॉर्मेशन होता है और 5वां ये बाहर की तरफ होता है, रिंग से बाहर है ये, है ना। तो 5 है तो 5 बोले तो पेंट, पेंट यूज करते हैं हम 5 के लिए। तो यहाँ पे ये देखो पेंटोज, तो that is pentose sugar. Triose मतलब कि 3, हेक्सोज मतलब कि 6, then triose यानी 3 शुगर मॉलिक्यूल कहीं पे यूज हो रहा है, 3, ठीक है, तो ये बन गया triose. Now moving to the next question, हमें ये दे रखा है कि प्यूरीन हमेशा पायरिमिडीन के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ते हैं और डीएनए हेलिक्स का फॉर्मेशन करते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है? पहला दे रखा है कि एंटी पैरेलल नेचर होता है डीएनए का। नहीं, एंटी पैरेलल नेचर होता है, लेकिन वो होता है उनके पेयरिंग की वजह से, जो 3 एंड पे और 5 एंड पे जो फॉर्मेशन हो रहा है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड का, उसकी वजह से एंटी पैरेलल नेचर आता है। Then semi conservative nature, semi conservative nature उसका है, लेकिन वो कब है? जब वहां पे डीएनए की सिंथेसिस हो रही है, तब उसका प्यूरिन पायरिमिडिन से कोई लेना देना ही नहीं, उनके पेयर से तो कोई लेना देना बिल्कुल ही नहीं है। Then uniform length in all DNA, length uniform DNA का हर जगह नहीं हो सकता है, तो ये तो ऐसे भी आउट ऑफ ऑप्शन हो गया। फिर ये देखो यूनिफॉर्म विड्थ दे रखा है, yes this is the correct answer, क्योंकि एक जो भी हमारे पास डीएनए का एक मान लो ये है हमारे पास न्यूक्लियोटाइड 1, ये है न्यूक्लियोटाइड 2, ठीक है, तो इन सब में यहाँ पे बॉन्डिंग हो रही है, तो एक ट्रिपल बॉन्ड होता है and then double bond formation होता है। दो तरीके के बॉन्ड फॉर्मेशन भी होते हैं, ट्रिपल बॉन्ड और डबल बॉन्ड। तो इसकी वजह से क्या होगा, ये साइड और ये साइड, यानी कि ये हो गया विड्थ हमारा, ये विड्थ हो जाएगा यूनिफॉर्म, 20 एंगस्ट्रॉम होता है डीएनए का width. Now moving to the next question, हमें नेट इलेक्ट्रिक चार्ज बताना है डीएनए और हिस्टोन के ऊपर। तो डीएनए और हिस्टोन मिलके बनाता है एक स्ट्रक्चर जिसको हम कहते हैं न्यूक्लियोसोम, ठीक है। ये है टिपिकल न्यूक्लियोसोम का स्ट्रक्चर। ये हिस्टोन प्रोटीन्स हैं, ऑक्टामर 8 वो बनाते हैं, 4 5 टाइप के होते हैं। देखो 1 2 3 4, ये 4 हैं जो कि यहाँ पे रहते हैं और चारों डाइमर के रूप में रहते हैं, दो मॉलिक्यूल के रूप में रहते हैं, दो मॉलिक्यूल एक साथ जुड़ा हुआ रहता है और ये साथ में मिलकर बना देते हैं हिस्टोन ऑक्टामर, ठीक है जी।
और ये H1 protein है जिसको हम लिंकर डीएनए भी बोलते हैं। ये लिंक करता है, इससे इस वाले को लिंक करेगा दूसरे वाले से, ऐसे ही बहुत सारा होगा। सो यहाँ पे देख लेते हैं कि इनका नेट इलेक्ट्रिक चार्ज कितना होगा। तो नेट इलेक्ट्रिक चार्ज डीएनए पे होता है नेगेटिव एंड हिस्टोन्स पे होता है प्रोटीन पॉजिटिव। अब देखो ये तो करेक्ट आंसर है, लेकिन ये कैसे मुझे पता चला या कैसे हम इसको याद रखने की कोशिश करेंगे? तो डीएनए एसिडिक होता है, DNA is acidic in nature. तो किसी भी एसिड को, जब भी एसिड कोई टूटता है, लेट से HCl, तो HCl अगर ब्रेक हो रहा है तो HCl में H plus Cl minus निकलता है आयन, तो H ion निकल गया तो Cl negative हो गया, तो नेगेटिव वहां से आ गया, ठीक है जी। एंड then positive की बात हो रही है, ठीक है। तो हिस्टोन प्रोटीन्स में जो जितने भी हमारे बेसिक जो बेसिक अमीनो एसिड्स हैं वो मिलके बनाते हैं। तो बेसिक अमीनो एसिड्स हैं तो बेस का भी रिएक्शन होता है, तो कैसा होता है, OH नेगेटिव बाहर चला जाता है और बेस एक रह जाता है हमारे पास। अगर NaOH की बात करें तो ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव का चक्कर समझ में आया किस तरीके से पॉजिटिव नेगेटिव होगा ये, और दोनों को जब मिला देंगे तो वहां पे जब न्यूक्लियोसोम बनेगा तो यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्ज होगा, तभी तो ये देखो एक दूसरे के साथ ही लिपटे हुए हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव अट्रैक्ट करता है, राइट। तो पॉजिटिव नेगेटिव जब अट्रैक्ट करेगा, opposite ends, opposite poles and opposite charges attract each other, तो यहाँ पे अट्रैक्शन की वजह से ये एक साथ चिपके हुए रहेंगे, न्यूक्लियोसोम स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है जी। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। प्रमोटर साइट और टर्मिनेटर साइट ट्रांसक्रिप्शन में कहाँ लोकेटेड होता है? ठीक है, तो प्रमोटर और टर्मिनेटर साइट ऐसे बना हुआ है, NCERT में भी बना हुआ है, और यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि ये प्रमोटर साइड है, इस वाले इधर पे लिखा हुआ ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन साइड, ये अपस्ट्रीम के बारे में बात कर रहा है, एंड then ये डाउनस्ट्रीम के बारे में बात कर रहा है, और ये है टर्मिनेटर एंड। ठीक है, समझ में है ये चीज, टर्मिनेटर प्रमोटर, प्रमोटर यानी वो प्रमोट कर रहा है, ट्रांसक्रिप्शन वहां से इनिशिएट होना शुरू हुआ है, और टर्मिनेटर मतलब वहां पे जाकर खत्म हो रही है चीजें, टर्मिनेट हो रही हैं चीजें, ठीक। तो ये प्रमोटर एंड कहाँ पे है, ये है हमारा अपस्ट्रीम में, ये upstream gene, and then terminator है डाउन स्ट्रीम के ऊपर। क्लियर हो गया? So option B is correct answer. Now moving to the next question, which of the following statement is most appropriate for sickle cell anemia? Sickle मतलब होता है वो एक हंसिया जो होता है जिससे घास काटते हैं, या फिर जिससे गेहूं चावल के पौधे काटते हैं, तो सिकल शेप का बन जाता है आरबीसी जब, तो उसको सिकल सेल अनीमिया कहते हैं। ठीक है, तो ये देखो, ये रहा नॉर्मल आरबीसी। नॉर्मल आरबीसी कितना खूबसूरत गोल सा दिख रहा है हमें, और ये सिकल शेप है। तो इसकी वजह से ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की कमी होने लगती है बॉडी में और अनीमिक हो जाता है पर्सन जिसको सिकल सेल अनीमिया होता है। तो यहाँ पे हमें ऑप्शन स्टेटमेंट में दे रखा है कि it can not be treated with iron supplements, ये ट्रीट नहीं किया जा सकता है। सही बात है, इसको हम आयरन सप्लीमेंट से ट्रीट नहीं कर सकते हैं। मॉलिक्यूलर डिजीज है, बिल्कुल मॉलिक्यूलर डिजीज है ये, और रेजिस्टेंट है अक्वायरिंग मलेरिया। अब देखो मलेरिया <coughs> जब भी इंजेक्ट हो रहा है बॉडी में तो साथ के साथ हमारे आरबीसीज भी इफेक्ट हो रहे हैं उसके। तो जब यहाँ पे सिकल सेल एनीमिया में वो सारी चीजें, वो इसकी क्वालिटीज यहाँ पे हैं ही नहीं, तो जो अगर ये डिजीज कॉज, इसके पास अगर कोई डिजीज होगा तो इसके पास वो डिजीज नहीं हो सकता है, because shape बदल गया तो उसकी वजह से जो एनर्जी, जो रिएक्शंस, जो भी चीजें होनी थी, जो बाइंडिंग होनी थी, अब वो बाइंडिंग नहीं हो रही है, तो रेजिस्टेंस आ गया। ठीक है जी, तो all of above is most appropriate about sickle cell anaemia. Now moving to the next question कि AUG के रिस्पेक्ट में क्या सही है। तो AUG, it codes for methionine. Yes, methionine is a sulphur वाला जो भी अमीनो एसिड है वो है sulphur containing amino acid. And then initiation codon है, बिल्कुल ये इनिशिएशन कोडॉन है। And it codes for methionine in both prokaryotes and eukaryotes. Yes, this is also correct. So all the above statements are correct about AUG. Initiation codon है, इनिशिएट यही करता है, मिथ्योनिन के लिए कोड करता है, और प्रोकैरियोट और यूकैरियोट दोनों में ये मिथ्योनिन के लिए कोड करता है। Now moving to the next question, first genetic material क्या हो सकता है? Then the first genetic material is RNA. RNA कभी रहा होगा फर्स्ट स्टेज में, फिर धीरे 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 सिंगल स्ट्रैंडेड और फिर वो कंबाइन कर गया होगा, फिर उसमें changes over the period of time changes आया होगा, जो राइबोज शुगर है वो डीऑक्सी राइबोज शुगर में कन्वर्ट हुआ होगा। तो डीएन जो आरएनए है that is first genetic material. हम ये भी एज्यूम कर सकते हैं या कह सकते हैं ना कोर्स ऑफ इवोल्यूशन। ठीक है जी। Now moving to the next question, with regard to mature mRNA in eukaryotes. Eukaryotes में अगर mRNA है तो वो कैसा दिख रहा होगा या कैसी चीजें हो रही होंगी उसमें। तो ये देखो इसमें क्या है, ये है एक्सॉन्स, ये है इंट्रॉन्स। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हुआ, जितने भी एक्सॉन्स हैं वो सारे एक्सॉन्स जुड़ गए और मैच्योर आरएनए बना दिया इन्होंने, mRNA जिसको हम कहते हैं। ठीक है, इंट्रॉन्स जो होते हैं वो बीच बीच के बीच बीच के सीक्वेंस होते हैं जहाँ पे कि वो इंटरप्शन, हम उसको लेमैन्स लैंग्वेज में बोलें तो that is a interruption. ठीक है, तो अब ऑप्शंस देखें तो exons appear but introns do not appear in mature RNA। तो ये देखो एक्सॉन्स अपीयर हो रहे हैं हमारे पास, ये रेडिश ऑरेंज वाले ये अपीयर हो रहे हैं पर इंट्रॉन्स नहीं हो रहे हैं mRNA में। ठीक है जी, so this is the most correct answer. Now moving to the next question, highest number और लीस्ट नंबर ऑफ जीन्स किस पे होता है? ये बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है। तो chromosome number 1 and chromosome number Y, chromosome number Y पे 213 और 231 something like that number of genes होते हैं। Now moving to the next question, who amongst the following scientist had no contribution in DNA helix model? ये देखो यहाँ पे बहुत ही अच्छा सवाल दे रखा है ये, और इसमें बस याद रखने की जरूरत है कि हमने क्या क्या चीजें पढ़ी हैं। जो चीजें तुमने पढ़ रखी हैं उसी का निचोड़ ये सवाल है। ठीक है, अब देखो रोजेलिड फ्रैंकलिन और म्यूरिक विलिकिन्स के बारे में, इन दोनों की वजह से फ्रांसिस और James Watson and Francis Crick ने प्रपोज करा था, क्योंकि इनके जो मॉडल नहीं थे, सॉरी, इनका जो एक्सपेरिमेंट था और इनका जो काम था वहां से ये निकल के आ रहा था, उसका कंक्लूजन निकल के आ रहा था, जिस कंक्लूजन को यूज किया था वॉटसन एंड क्रिक ने, और तब जाकर के डीएनए का मॉडल दिया था। And then Erwin Chargaff, Chargaff का भी रूल हम पढ़ते हैं कि कांस्टेंट रहता है प्यूरिन और पायरिमिडीन का जो प्रपोर्शन है that is equals to 1। तो ये सारे कहीं ना कहीं डीएनए हेलिक्स के बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन मिजल्सन एंड स्टॉल की बात करें तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने हेल्प करा था ये जानने के लिए कि जो डीएनए है वो नाइट्रोजनस, उसमें नाइट्रोजन से बनके मिलके कोई चीज बन रही है, उसके हेलिक्स फॉर्मेशन में कहीं ना कहीं नाइट्रोजन यूज हो रहा है। सो दे मतलब these people do not contribute anything in structure, model में तो इन्होंने कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया है। ठीक है जी, so this is the correct answer. Now moving to the next question, DNA polymer and nucleotides का जो एक दूसरे से 3 डैश और 5 डैश फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से जुड़ के बने हुए, हमने क्वेश्चन 1 में भी देखा था। ठीक है, तो अगर इस पॉलीमराइजेशन को रोकना है तो इनमें से क्या करना होगा? तो अगर हम डायग्राम देखें तो ये देखो, ये 3 डैश एंड पे है, यहाँ पे देखो ये 3 डैश एंड पे है, ये 5 डैश एंड पे है। तो या तो 3 को हटा दें या 4 को हटा दें, तो यहाँ से ये फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनेगा कैसे? तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये removal of 3 dash OH group in deoxyribose, यहाँ से हटा देते हैं यदि, तो ये पॉलीमराइजेशन यहीं पे आकर के रुक जाएगा, आगे नहीं होगा, टर्मिनेट हो जाएगा प्रोसेस। ठीक है, चलो जी, फिर आगे बढ़ते हैं। डिसकंटिन्यूअस सिंथेसिस ऑफ डीएनए दे रखा है, बिल्कुल सही बात है, डिसकंटिन्यूअस ही होता है। एनसीईआरटी में डायग्राम हमें दे रखा है इस तरीके का फनल शेप का, जहां पे कि डीएनए अनवाइंड हो चुका है और एक स्ट्रैंड बिल्कुल सीधा बनता है, लेकिन दूसरा स्ट्रैंड ऐसे डॉटेड लाइन से हमें बना करके दिया हुआ है, ठीक है। तो ये क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है वो सिर्फ एक डायरेक्शन में पॉलीमराइजेशन करता है, 5' टू 3' एंड पे वो काम करना शुरू करता है। तो उसके अपोजिट जो 3' टू 5' वाला होगा वो तो उल्टा ही काम करेगा ना। और यहाँ पे इसको हम कहते हैं लीडिंग स्ट्रैंड, इसको कहते हैं लैगिंग स्ट्रैंड। और इसी को ऐड करने के लिए डीएनए लाइगेज की जरूरत पड़ती है। ये जोड़ता है, लाइगेज मतलब कि जोड़ना है। ये एक एंजाइम भी है लाइगेजेस, हमने बात करी थी जब बायोमोलिक्यूल्स करा था 11th में, तब भी। Now moving to the next question, which of the following steps in transcription is catalyzed by RNA polymerase? RNA polymerase में कौन सा एंजाइम होता है जो काम आता है, मतलब कि ये एक, सॉरी एंजाइम नहीं। Now moving to the next question, which of the following steps in transcription is catalyzed by RNA polymerase? कौन सा एंजाइम होता है? That is elongation. जो ट्रांसक्रिप्शन में इलोंगेशन का प्रोसेस है, एक के बाद एक, एक के बाद एक जो ट्रांसक्रिप्शंस बन रहे हैं, वहां पे जो इलोंगेट हो रहा है that is because of RNA polymerase. Now moving to the next question, control of gene expression in prokaryotes takes place at the level of, किस लेवल पे जीन एक्सप्रेशन हो रहा है? That happens at the level of transcription. Transcription वाले प्रोसेस में देखो डीएनए से आरएनए बनता है, ठीक है। सेंट्रल डॉगमा याद करो, डीएनए से डीएनए का बनना, फिर डीएनए से आरएनए का बनना, फिर आरएनए से प्रोटीन का बनना। तो वहां पे जो ट्रांसक्रिप्शन है, डीएनए में जो चीजें, जो इंफॉर्मेशन है उसी से आरएनए बन रहा है, तो वहां पे क्या हो रहा है, जीन का एक्सप्रेशन हो रहा है, ठीक है जी। तो that is transcription. Now moving to the next question, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है regulatory proteins in transcription in prokaryotes के बारे में? तो पहला हमें दे रखा है दे इंक्रीज एक्सप्रेशन। इंक्रीज कैसे करेंगे एक्सप्रेशन? रेगुलेट करते हैं, ठीक है, या तो बढ़ा सकते हैं या तो घट, मतलब कि या तो वो शुरू कर सकते हैं या तो खत्म कर सकते हैं, ऐसा वाला होगा। डिक्रीज, इंक्रीज और डिक्रीज दोनों नहीं कर सकते हैं ये। फिर interact with RNA polymerase but do not affect the expression. Interact करते हैं यानी कि इनकी बातचीत हो रही है, एज इन अगर हम लेमैन्स लैंग्वेज में बात करें तो इंटरैक्शन हो रहा है, लेकिन एक्सप्रेशन को नहीं अफेक्ट कर रहे हैं, ये भी गलत है। एंड then last हमें दे रखा है कि they can act both as activators and repressors. Yes, वो रेगुलेट कर रहे हैं, इसीलिए तो उनको रेगुलेटरी प्रोटीन्स कह रहे हैं। एक्टिवेट भी कर सकते हैं, उसको खत्म भी कर सकते हैं, इंक्रीज डिक्रीज नहीं कर सकते हैं, लेकिन एक्टिवेशन और रिप्रेशन ये उनके हाथ में होता है। Now moving to the next question, least number of chromosomes completely जो सीक्वेंस किया जा चुका है वो कौन सा है? तो अभी सॉरी लास्ट ह्यूमन क्रोमोसोम जिसको पूरी तरीके से हमने सीक्वेंस कर दिया है, that is chromosome number 1। Now moving to the next question कि आरएनए का फंक्शन क्या है? पहले तो ये genetic material, genetic information carry करता है from DNA to the ribosomes, सही बात है, ये भी करता है। Amino acids to ribosomes, it carries information, it carries amino acids to ribosomes. ये स्टेटमेंट सही है कि राइबोसोम्स तक कैरी करता है, सही, बिल्कुल सही बात है। आरएनए वहां पे जाकर के जुड़ा हुआ रहता है, वहां पे पूरा का पूरा फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है जी। Now moving to the next statement, it constituent component of ribosomes, बिल्कुल राइबोसोम्स के कंपोनेंट होते हैं इनमें, ठीक है, तीनों स्टेटमेंट सही है, तो all the above. Now moving to the next, हमें दे रखा है, ये देखो चार ग्राफ रूल है यही कि 29% एडेनिन है, 17% ग्वानिन है, साइटोसिन 32% है एंड थायमिन 17% है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि ये चीज क्या हो सकती है, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चलेगा, न्यूक्लियोटाइड का नंबर दे रखा है हम बस, इससे हमें कुछ नहीं पता चलेगा कि क्या होगा, no conclusion can be drawn. ये तो पहले से ही हमें पता है चार ग्राफ रूल की वजह से कि इनका, इन दोनों का, इन प्यूरिन और पायरिमिडिन को मिला दे तो 1 होगा, तो 1 तो ये आ जा रहा है, लेकिन उसके अलावा क्या कुछ मतलब पता चल रहा है? कुछ भी नहीं पता चल रहा है, तो we can't say that कि यहाँ पे क्या चीज हो रही है। Now moving to the next question, कुछ वायरसेस में डीएनए सिंथेसाइज होता है आरएनए को टेम्पलेट मान के, तो ऐसे डीएनए को हम क्या कहते हैं? तो ऐसा डीएनए, ये देखो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन वहां पे हो रहा है। पहली बात तो ट्रांसक्रिप्शन में क्या हो रहा था, आरएनए डीएनए से आरएनए बनता है तो उसको हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। यहाँ पे क्या बन रहा है, आरएनए से डीएनए बन रहा है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं, इस टाइप के डीएनए को हम कहते हैं सीडीएनए, पहली बात। और इस प्रोसेस को हम टेमिनिज्म भी बोलते हैं। और यहाँ पे जो एंजाइम काम करता है that is reverse transcriptase, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। मिजल्सन एंड स्टॉल के एक्सपेरिमेंट की बात हो रही है। यहाँ पे 4 जनरेशन के बैक्टीरियाज में रेशियो क्या होगा, N15 N15 का, N14 N15 का, यानी ये देखो हाइब्रिड है, और N14 N14 का।
तो मेसेल्सन स्टॉल के एक्सपेरिमेंट में पहले जनरेशन में तो दोनों जो बने थे वो दोनों के दोनों हाइब्रिड थे। ये देखो ये दोनों हाइब्रिड है, इस वाले में ये देखो ये और ये अलग है, ठीक है जी, ये दोनों फिर से हाइब्रिड है, ये दोनों प्योर है ऊपर नीचे वाला, एंड then ये दोनों हाइब्रिड है, ठीक है। तो जब तक ये फोर्थ जनरेशन तक हम पहुंचेंगे तो N15 N15 बिल्कुल नहीं बनेगा, N14 N15 hybrid यानी कि एक रहेगा, और N14 N14 यानी नॉर्मल रहेगा 3, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं। Now moving to next question, nitrogenous bases का सीक्वेंस दिया हुआ है हमें और ये है कोडिंग स्ट्रैंड का, ठीक है। तो इसका आरएनए ट्रांसक्रिप्ट कैसा होगा, तो ये चीज याद रखना कि कोडिंग स्ट्रैंड के अलावा जो नॉन कोडिंग स्ट्रैंड होता है ना उसका कॉपी होता है आरएनए ट्रांसक्रिप्ट। तो ये देखो ए की जगह पे क्या होगा, ए की जगह पे टी होगा, टी की जगह पे क्या होगा, ए होगा, ठीक है, जी की जगह पे क्या होगा, सी होगा। इसकी अगर हम कॉम्प्लीमेंटरिटी की बात करें, ए की जगह पे फिर टी होगा, फिर ए की जगह पे टी होगा, ठीक है, फिर टी की जगह पे ए होगा और ए जी की जगह पे फिर सी होगा। ये सारे मिलकर के ट्रांसक्रिप्ट बनाएंगे, ठीक है जी। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा, तो इसका अगर हम ट्रांसक्रिप्शन करें तो इसका ट्रांसक्रिप्शन जब भी होगा तो टी का ए बनेगा, फिर ए का यू बनेगा, और ये देखो यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है AUG से, हो रहा है ना यहाँ पे AUG से start. So this is also correct answer. इस तरीके से भी हम पहचान सकते हैं कि ये एक सही ऑप्शन है। Now moving to the next question, RNA polymerase holoenzyme क्या ट्रांसक्राइब करता है? तो that transcribes structural gene and terminator region, ये उसको ट्रांसक्राइब करता है। Now moving to the next question, हमें बताना है कि सीक्वेंस क्या होगा कोडॉन का जो AUG है 5' to 3' and पे, और tRNA पे इसका पेयरिंग किस पे होगा, तो tRNA पे पेयरिंग इसका UAC से होगा। A का बनेगा U, thymine की जगह यूरासिल, U का बनेगा A, and then C का A का बनेगा, सॉरी G का बनेगा C। ये इसको हम कहते हैं एंटीकोडोन्स, और एंटीकोडोन कौन कैरी करता है, tRNA, और ये दोनों मिलकर के बनाते हैं, ये देखो MET methionine, ये एक अमीनो एसिड है, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे देखो सवाल हमें होना चाहिए था 3' to 5' and की तरफ, पर हमें पूछा है सारे ऑप्शन 3 to 5 to 3 है, तो इसी को जस्ट हम उल्टा कर देंगे 5 to 3, तो क्या है CAU, ये रहा option number B is the correct answer. Now moving to the next question, amino acid attach to tRNA at its, उस कौन से वाले एंड पे जा करके ये अटैच होते हैं, that attach to 3' end, ये देखो ये 3' एंड पे अटैच होते हैं।
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ट्रांसलेशन इनिशिएट हो रहा है तो mRNA first binds to, किससे बाइंड होता है mRNA? तो that binds to smaller sub unit, smaller sub ribosomal unit, वहां से जाकर के ये बाइंड होता है। और इसको हम देखें भी तो ये देखो स्मॉलर सब यूनिट जाकर के बाइंड होता है। सबसे पहले ये वाला बाइंड होगा और फिर ये बाइंड होगा, ये दोनों एक साथ बाइंड होंगे और तब आकर के mRNA का, सॉरी, तब जाकर के ट्रांसलेशन का इनिशिएशन होगा। Now moving to the next question, E coli में लैक ओपेरॉन जो हो रहा है वो स्विच्ड ऑन कब होता है? तो ई कोलाई में ये देखो लैक ओपेरॉन का ये पूरा स्ट्रक्चर है, तो ये कब स्विच ऑन होगा, ये स्विच ऑन कब हो रहा है, ये देखो यहाँ पे ये ब्लॉक कर दिया इसने, ये इंड्यूसर है, यहाँ पे ये लैक्टोज आया, ठीक है, यहाँ से आके जुड़ गया और ये पूरा प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। और ये जा करके कॉन्फॉर्मेशनल यहाँ से लैक आया, लैक 1 mRNA, और ये जुड़ा और ये कॉन्फॉर्मेशनल चेंज हुआ, ये जा करके यहाँ पे जो ये ओ पोजीशन है यहाँ जाके जुड़ गया और ये पूरा प्रोसेस ट्रांसक्राइब हो गया, ठीक है। अगर यहीं पे इसको ब्लॉक कर दिया जाए तो ये प्रोसेस रुक जाएगा, लेकिन ये स्विच ऑन कब हो रहा है, ये कब शुरुआत हो रहा है, तो ये तब शुरू होगा जब लैक्टोज रहेगा। यहाँ पे ये देखो यहाँ से आ रहा है ना लैक 1 यानी लैक्टोज, ये लैक्टोज इससे जुड़ेगा तभी तो जाकर के ये स्विच ऑन होगा, नहीं होगा तो नहीं जुड़ेगा, नहीं होगा तो ब्लॉक हो जाएगा। This is the correct answer. Now moving to the very short answer type question कि फंक्शन क्या है हिस्टोन का डीएनए पैकेजिंग में। तो histone act like a spool around DNA is wrapped, एक इस तरीके का पूल बना हुआ रहता है जहां पे कि डीएनए रैप होता है, ठीक है। Now moving to the next question, differentiate करना है हेटेरोक्रोमैटिन और यूक्रोमैटिन। तो हेटेरोक्रोमैटिन जो होता है ये टाइटली पैक्ड डीएनए क्रोमोसोम्स होते हैं, ये डार्क टाइट है तो डार्क स्टेन्ड होगा, और then ये जेनेटिकली टाइटनेस की वजह से एक साथ सारे जुड़े हुए हैं तो जेनेटिकली इनएक्टिव भी होंगे और टाइटली पैक्ड हैं then compactly coiled होंगे। ये देखो सिर्फ एक अगर याद है कि हेटेरोक्रोमैटिन is tightly packed तो तीन अलग अलग भी हमें याद हो जाएंगे। उसी तरीके से यूक्रोमैटिन, ये लूजली पैक्ड होते हैं, जब लूजली पैक्ड है तो स्टेन लाइट होगा और फिर उसके बाद एक्टिव रहेंगे ये, और कॉइलिंग भी इनकी कम होगी। जो कॉइल होगा वो ज्यादा होगा लेकिन कॉम्पैक्ट कॉइल नहीं बनेगा, बहुत ही ज्यादा एक दूसरे में चिपका हुआ कॉइल नहीं बनेगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं सवाल में।
दे रखा है हमें कि enzyme DNA polymerase in E coli is DNA dependent polymerase, ठीक है, and also has ability to proof read the DNA being synthesized. Explain the dual polymerase. तो डीएनए पॉलीमरेज का दो काम है, पॉलीमराइजेशन कर रहा है वो deoxynucleotide, it is called, that is why it is called as DNA dependent, ठीक है, और प्रूफ रीड भी कर रहा है, यानी कि गलत कहीं पे हो गया है तो उसको ठीक कर रहा है, और स्पीड अप करता है प्रोसेस को, जितना भी प्रोसेस है, ठीक, पॉलीमराइजेशन हो ही रहा है और साथ के साथ ही ये स्ट्रैंड को प्रूफ रीड भी कर रहा है, जिसकी वजह से जो स्पीड है प्रोसेस की वो बढ़ जाती है। इसी वजह से इसको हम कहते हैं it is said to have a dual, यानी कि reading the template and then proof reading the new strand, ये दोनों काम करता है। एक ही इंसान है जो दोनों काम कर देता है, तो दो अलग इंसान की जरूरत नहीं है, काम तेजी से हो रहा है। ये बात हो रही है यहाँ पे। चलो जी फिर आगे बढ़ते हैं। What causes the discontinuous synthesis of DNA in one parental strand of DNA? ऐसा क्यों होता है? तो ये तो हमने अभी देख ही रखा है कि जो डीएनए पॉलीमराइजेशन हो रहा है वो एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में होता है, ठीक है। ड्यू टू this जो कंटिन्यूअस स्ट्रैंड है वो 3' to 5' and पे बनता है, लेकिन जो डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड है वो 5' to 3' and पे बनता है, और इसी को बाद में डीएनए लाइगेज जोड़ता है, ठीक है। क्या होता है, what happened to the short stretches, तो वो जोड़ देते हैं डीएनए लाइगेज। चलिए जी फिर आगे बढ़ते हैं। हमें फिर से एक ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट दे रखा है, कोडिंग स्ट्रैंड, उसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बताना है और एमआरएनए बताना है। तो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड ये रहा, बन जाएगा ए की जगह पे टी टी बनेगा, टी की जगह पे ए होगा, कॉम्प्लीमेंट्री बन रहा है जो इसके साथ वाले हैं। Then mRNA complementary strand का कॉपी हो जाएगा। आराम से वीडियो पॉज करके ये देखना, जहां पे भी टी ए टी टी है वहां पे ए ए होगा, जहां पे ए ए है वहां पे यू होगा। कहने के लिए सिर्फ वो कोडिंग स्ट्रैंड होता है, पर असल में जो कोडिंग स्ट्रैंड के बाद जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड होता है, जिसको नॉन कोडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं, उसी का ट्रांसक्रिप्ट होता है mRNA। Now moving to the next question, DNA polymorphism के बारे में पूछ रहा है। तो पॉलीमॉर्फिज्म वो होता है जब म्यूटेशंस होता है बहुत ही हाई फ्रिक्वेंसी से, तो उसको हम कहते हैं डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। और ये डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म जो होता है ये म्यूटेशन इनहेरिटेबल होता है, इनहेरिट किया जाता है, मदर टू बेबी ये ट्रांसफर होता है, और इसकी वजह से इवोल्यूशन भी होता है। तो अगर हमने पॉलीमॉर्फिज्म को पढ़ा है तो इवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव से भी ये इंपॉर्टेंट है और वहां पे भी इसकी हेल्प मिलेगी हमें, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं।
पहला सवाल जो दे रखा है हमें, based on your understanding of genetic code, explain the formation of abnormal haemoglobin molecule. Abnormal haemoglobin molecule यानी हम सिकल सेल एनीमिया का एग्जाम्पल लेके आगे बढ़ सकते हैं। चलो फिर वहां पे सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, ग्लूटामिक एसिड की जगह पे रिप्लेस हो जाता है वेलिन से, 6th position पे ये होता है और as a result sickle shape का बन जाता है, ठीक है, और ये नैरो कैपिलरीज के थ्रू पास नहीं करता है, ठीक। चलो जी आगे बढ़ते हैं। Sometimes cattle or even human beings give birth to young ones that are extremely different and that have extremely different set of organs like limbs, position of eyes. Comment. होता है ऐसा? बिल्कुल होता है। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि डिस्टर्बेंस हो चुका है कोऑर्डिनेशन में, कोऑर्डिनेशन नहीं रहा है एक्सप्रेशन ऑफ जीन्स में, प्रूफ रीडिंग अच्छे से नहीं हो पाई है, तो जो आगे इंफॉर्मेशन जानी चाहिए वो इंफॉर्मेशन नहीं गई है। In fact the shape of your nose is also described, it is predestined. ये इसी तरीके से प्रूफ रीडिंग करके ही बनता है, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा मतलब कि बोले तो हम बहुत ही कॉम्प्लेक्स और बहुत ही डेलिकेट प्रोसेस है। एक छोटे से कोडॉन की मिस्टेक और देखो आर जो हमारा सिकल शेप अनीमिया होता है वो हो जाता है इंसान को। So be thankful the way you are, we always say that, this is why the reason. ठीक है जी, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। Now moving to the next question, हमें सवाल दे रखा है कि number of ribonucleoside triphosphate is 10 times, यानी कि राइबोन्यूक्लियोटाइड ज्यादा है the number of deoxy ribonucleoside triphosphate से, लेकिन फिर भी डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइड्स का ही एडिशन हो रहा है डीएनए रिप्लिकेशन में। ऐसा क्यों? ये मैकेनिज्म क्या है? ये मैकेनिज्म इसीलिए ऐसा है क्योंकि डीएनए पॉलीमरेज हाईली स्पेसिफिक होता है, जो रिकॉग्नाइज कर सकता है सिर्फ और सिर्फ डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट को। ये आरएनए के बीटा न्यूक्लियोसाइड को रिकॉग्नाइज नहीं करता, इसीलिए उसको होल्ड भी नहीं करता है। तो जब भी रिप्लिकेशन होगा, एडिशन होगा डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोटाइड्स का। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ते हैं। Name few enzymes involved in DNA replication other than DNA polymerase and ligase. बहुत सारे हैं, जैसे कि हेलिकेजेस, ये ओपन करता है हेलिक्स को, डीएनए हेलिक्स को। टोपोआइसोमरेज वापस से कॉइलिंग ना हो जाए, हेलिक्स ने तो ओपन कर दिया लेकिन वापस से कॉइलिंग ना हो डीएनए की, इसके लिए टोपोआइसोमरेज होता है। प्राइमेज आरएनए प्राइमर को सिंथेसाइज करता है, and then telomerase, telomerase end पे जाके टेलोमेरिक एंड पे सिंथेसिस के डीएनए सिंथेसिस को करता है। Now moving to the next question, name any three viruses जिसका जो जेनेटिक मटेरियल है वो आरएनए है। तो ऐसे तो बहुत सारे वायरस है, उसमें से कोई भी तीन हम उठा के लिख लेंगे, जैसे कि TMV, tobacco mosaic virus, QB bacteriophage, HIV, human immunovirus, immunodeficiency virus, and then influenza virus and etcetera. There are many. So this was wrap on this video. आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाएं वहां, जुड़े और नए वीडियोस के अपडेट को प्राप्त करें। Until then stay tuned, stay connected to Delhi Bytes. God bless you all.